सब्सक्राइब कीजिए Dharma Shiksha चैनल को और बेल आइकन को दबाइए नवीनतम ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों, आंतरिक कलह जो है ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। आंतरिक कलह पारिवारिक कलह को बोलते हैं, जो आपसी रिश्तों में होता है। ये माँ बेटों के बीच हो सकता है, बाप बेटों के बीच हो सकता है, पति पत्नी के बीच की लड़ाई हो सकती है, भाई भाई के बीच की लड़ाई भी हो सकती है, या किसी तरह की परिवार के किसी भी दो जन लोगों के बीच की लड़ाई को हम आंतरिक कलह बोलते हैं। आंतरिक कलह इस कारण क्योंकि ये परिवार के अंदर होता है, घर के अंदर होता है। आप कितनी भी तरक्की कर लें, अगर आपके घर में आंतरिक कलह हो रहा है तो आप खुश नहीं रह पाएंगे और हमेशा दुखी रहेंगे। एक बार आप दुखी रहेंगे तो आपका काम मन काम में नहीं लगेगा और आप नीचे चलते चले जाएंगे, आपको किसी चीज़ में फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर आपके घर में सुख सुखी हैं सभी, बिल्कुल भी लड़ाई नहीं होती और आर्थिक स्थिति कमज़ोर भी है, तब भी आप दिनों दिन तरक्की के की ओर अग्रसर होंगे। लेकिन इतिहास गवाह है, सेठों के यहाँ भी अगर लड़ाई होती है तो उन्हें नुकसान ही होता, फ़ायदा नहीं होता। तो आइए हम जानते हैं आंतरिक कलह को किस तरह ठीक किया जा सके सकता है। सबसे पहले मित्रों बताना चाहूँगा, आंतरिक कलह को आपस में मिल बैठ के विचार करके ठीक करने की कोशिश करें। जो भी दो लोगों के बीच में कलह हो रहा है उनके बीच में मध्यस्थता लाएं। जो भी घर के बड़े बुजुर्ग हैं वो उनके बीच में मध्यस्थ बने और दोनों की परेशानी को समझें और दोनों को साथ में बिठा के तो फिर दोस्ती कराएं और साथ ही एक टोटका अपनाएं। इसके लिए मैं बताना चाहूँगा, ना, नारियल लें, नारियल ऐसा जिसमें कि पानी हो और बाल लगे हों नारियल में। ऐसे नारियल में काला धागा लपेट दें। काला धागा लपेट के इसे पूजा स्थल पे रख दें। जहाँ भी आपके घर में पूजा स्थल है वहाँ पे नारियल में काला धागा लपेट के उसे रख दें सुबह में, जिस टाइम आप पूजा करते हैं उसी समय। और शाम में संध्या आरती के बाद उस नारियल को निकाल लें वहाँ से और धागा सहित उसे जला दें। ये क्रिया आपको पूरे नौ दिन करनी है और दसवें दिन आपको खुद ही फर्क दिखने को मिलेगा। लेकिन ये जो क्रिया है नवरात्रों में ही करनी है। नवरात्रों में प्रथमी यानी कलश स्थापन से लेके नवमी तक, और दसवीं को देखेंगे आप, आपकी जो समस्या है वो ठीक हो गई। और इसके पहले लेकिन बात करते रहे लोगों से आपसी कलह को सुलझाने के लिए। ये टोटका काम आएगा और उन दोनों के बीच में फिर से दोस्ती बन जाएगी और आपके घर में सुख समृद्धि लौट आएगी। आंतरिक कलह नहीं होगा तो सबका मन काम पे लगेगा, पॉजिटिव एनर्जी आएगी और आपको उसका फ़ायदा मिलेगा। तो मित्रों ये करके देखें, माँ दुर्गा की कृपा आप पे बनी रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहे Dharma Shiksha. धन्यवाद।